नमस्कार। आज के दिन के पहले सत्र जो है वो नीति आयोग के बारे में है और सुशासन में नीति आयोग का अहम भूमिका रह चुकी है। आज हमारे बीच में नीति आयोग के CEO Shri B V R Subrahmanyam ji उपस्थित है। मैं नीति आयोग के सीईओ जी का परिचय करके देना चाहता हूँ। सुब्रमण्यम सर ये 1987 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रह चुके हैं। श्री सुब्रमण्यम सर ने पिछले तीन दशकों में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ तथा जम्मू कश्मीर में महत्वपूर्ण कार्यों का निर्वहन किया है तथा वे विश्व बैंक में भी महत्वपूर्ण पदों पर रह चुके हैं। वे वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के सचिव रह चुके हैं। जम्मू कश्मीर के मुख्य सचिव तथा प्रधानमंत्री कार्यालय के पदों पर रह चुके हैं। मैं पूनावाला फिनकॉर्प के चीफ कंप्लायंस ऑफिसर तथा लीगल और सीएसआर हेड श्री मनोज गुजरान जी को विनती करता हूं कि वो उनका सम्मान करें। तालियों से उनका स्वागत करिए। श्री सुब्रमण्यम सर के साथ आज वार्तालाप करने के लिए हमारे बीच में श्री संतोष गुप्ता जी मौजूद है। संतोष गुप्ता जी ये इंडियन सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी नेटवर्क के सीईओ है। ये संगठन भारत में सीएसआर डोमेन में काम करता है और कॉरपोरेट और एनजीओ के बीच में समन्वय का कार्य करता है। मैं हमारी सहकारी बीतानाथ जी को विनती करता हूं कि वो संतोष जी का सम्मान करें। Over to you Santosh ji.
Thank you. So Delhi की सुबह ठंडी की और हमारे बीच में एक बहुत ही जाने माने ब्यूरोक्रेट जिनको भारतीय प्रशासनिक सेवा का एक लंबा अनुभव है, हम सब उनको जानते हैं। उनका एक छोटा सा परिचय अभी हमारे मित्र ने दिया है। हम सब के बीच में B. V. R. Subrahmanyam जी हैं। मैं आपका सर रामभाऊ म्हालगी प्रबोधिनी की तरफ से आपका हृदय से स्वागत करता हूं कि आपने अपना बहुमूल्य समय दिया और सुशासन महोत्सव कार्यक्रम में आप आए। हम सब जानते हैं कि सुब्रमण्यम जी का जो एक प्रशासनिक अनुभव रहा है, उनमें से कई ऐसे अनुभव हैं जिनको शायद आपने पढ़ा होगा, सुना होगा, जिनमें से एक प्रमुख मैं आप सबके बीच में उनसे मैं अपने सवाल पूछूं उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि आपकी जो निर्णय डिसीजन मेकर की जो भूमिका रही है, उनमें से एक प्रमुख भूमिका जम्मू कश्मीर में जब आप मुख्य सचिव रहे और आपके समय में धारा 370 हटाई गई और आप सब ने देखा कि बहुत ही सक्सेसफुली जम्मू कश्मीर पीसफुली रहा और सारे लोगों का उनके साथ जनमत रहा। ऐसे कुशल नेतृत्वकर्ता आज हमारे बीच में हैं और सबसे गर्व की बात है सर मेरे लिए, मैं as a field practitioner, development practitioner इस चीज़ को जब देखता हूं कि नीति निर्धारण पॉलिसी मेकिंग में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले नीति आयोग आज कर रहा है। लेकिन सुशासन महोत्सव के इस जो हमारा आयोजन है और जो यहाँ पर लोग हैं उनके मन में एक विषय एक बहुत दिनों से है जो मैं चाहूँगा कि आपसे पूछ, वहीं से मैं शुरुआत करूँ। दस साल पहले योजना आयोग था और अभी भी कई राज्यों में इस तरह से प्लानिंग कमीशन है जो कि काफ़ी लोग उसको जानते हैं। और दस साल पहले जब ये योजना आयोग नीति आयोग में कन्वर्ट हुआ और एक transformation policy formation policy framework को लेकर हुआ, तो मैं मैं आपसे ये आप सब के बिहाफ पे ये समझने की कोशिश एक करना चाहता हूँ कि नीति आयोग और योजना आयोग में मेजर डिफरेंसेस क्या हैं और नीति आयोग योजना आयोग से कैसे बेहतर है।
धन्य धन्यवाद संतोष जी। ये योजना आयोग जो प्लानिंग कमीशन होता था, ये बना था 1950s में, और 50s में तो भारत में ही नहीं परंतु दुनिया के अधिकांश देशों में जो सबसे प्रचलित आइडियोलॉजी थी वो सोशलिज्म और सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग की थी। तो उसके कॉन्सेप्ट से ये प्लानिंग कमीशन का जन्म हुआ। अगर आप देखें तो ये जो प्लानिंग का कॉन्सेप्ट है एक्चुअली एक सोवियत यूनियन का कॉन्सेप्ट है। फाइव ईयर प्लान्स जो थे सोवियत यूनियन से शुरू हुए थे और उस समय के जो हमारे लीडर्स थे उससे बहुत प्रभावित थे, बाहर के पढ़े हुए थे, तो उनको लगा कि यही तरीका है कि अगर भारत को आगे बढ़ना है तो हमें भी एक प्लानिंग सिस्टम लागू करना है, इसीलिए उसका नाम भी प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग रखा गया था और आ, ये चलता गया। लेकिन अगर आप समय के साथ देखेंगे, देश बदल गया, लोग बदल गए, पढ़ाई लिखाई बदल गई, दुनिया में भी वो विचारधारा कमज़ोर होता गया और जहाँ पैदा हुआ वहीं पर इसको बंद कर दिया। नाइन्टीज़ में रशिया में बंद हो गया। नाम मात्र के लिए चाइना भी अपने आप को कम्युनिस्ट बोलता है, लेकिन वास्तविक देखा जाए तो उससे ज़्यादा कैपिटलिस्ट देश नहीं है। दुनिया के सबसे अमीर लोग वहाँ पर हैं, बिलियनर्स वगैरह। लेकिन हम प्लानिंग कमीशन को पकड़ के बैठे हुए थे। तो planning as a tool had already become obsolete, लेकिन एक इसको पकड़ के हम चले जा रहे थे। एक तो ये बहुत बड़ी कमजोरी थी, जिससे क्या है कि पूरी सरकारी ढांचा के ऊपर एक मैंने रक्षा कवच की बजाय एक जेल की तरह इसने बांध रखा था। एक तो ये बड़ा प्रॉब्लम, यानी किसी विभाग को कुछ भी करना होता, जब तक प्लानिंग कमीशन उसे हाँ नहीं करता वो आगे नहीं बढ़ पाते थे। दूसरा एक और, विभागों को जो पैसे मिलते थे, सरकार के में दो प्रकार के खर्चे होते हैं आजकल, इसको रेवेन्यू और कैपिटल बोलते हैं। रेवेन्यू माने रोज का खर्चा, तनख्वाह, गाड़ी, बिजली वगैरह, और दूसरा है कैपिटल एक्सपेंडिचर।
पुराने ज़माने में दो और नाम होते थे, प्लान और नॉन प्लान। मोटा मोटा अगर देखा जाए तो रेवेन्यू खर्चा इस नॉन प्लान और कैपिटल खर्चा इस प्लान। पूरा प्लान का जो खर्चा है उसकी सारी कंट्रोल प्लानिंग कमीशन को दे दिया था। इसका मतलब देश का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो प्लानिंग कमीशन कंट्रोल कर रहा है। एक तरह से देखा जाए तो वित्त विभाग मामूली खर्चे देखता था और एक्चुअल अगर देश को आगे बढ़ाने वाला सारा जो खर्चा है वो प्लानिंग कमीशन के हाथ में था। उससे दो नुकसान, अगेन ये भी एक बहुत सेंट्रलाइज तरीका, तो जब तक प्लानिंग कमीशन तय नहीं करता कि आपको क्या मिलेगा आपको क्या मिलेगा, और वो जब तक आपकी बात नहीं मानेंगे, जब तक उनकी ही थिंकिंग आप नहीं मानेंगे, आगे मैंने विभागों को वो आज़ादी नहीं होती थी अपना अपना प्लान खुद करने का, अपना अपना कैपिटल एक्सपेंडिचर। उसका एक और, भारत सरकार राज्यों को भी बहुत मदद करता है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। आज जो मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री जी इतने कार्यक्रम चला रहे हैं ना, हर घर नल हो, सौभाग्य हो, बिजली का हो, ये जो भी है, प्रधानमंत्री आवास हो, अभी सोलर का अनाउंस किया है, ये सब भी भारत सरकार राज्यों को मदद करती है। कुछ जगह चालीस प्रतिशत, कुछ जगह साठ प्रतिशत, छोटे छोटे राज्यों में नब्बे प्रतिशत। ये भी प्लान माना जाता है। प्लान का मतलब कौन देता है? ये प्लानिंग कमीशन। तो प्लानिंग कमीशन के माध्यम से ही ये पैसे राज्यों को भी जाते थे। इसका मतलब किस राज्य को कितना देना है ये कौन तय करेगा? प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग। और इसमें क्या होता था, हर वर्ष अक्टूबर नौ नवंबर महीनों में सारे राज्यों के मुख्यमंत्रियों को योजना आयोग में आना पड़ता था। प्लान डिस्कशंस एक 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 जुलूस जलसा की तरह होता था, दरबार की तरह लगते थे। मुख्यमंत्री लोग वहां आते थे, अपने हाथ फैला के साहब क्या देंगे क्या देंगे, और योजना आयोग के जो भी लोग होते थे वो तय करते थे क्या। तो हमारे यहाँ एक फाइनेंशियल रिसोर्सेज करके डिवीजन होता था, ये सबसे मजबूत डिवीजन था, क्योंकि भाई भारत में डेवलपमेंट खर्चा क्या होना है सारा तय करने वाला वो एक व्यक्ति और उनके ऊपर जो भी डिप्टी चेयरमैन मेंबर्स होते थे। और देखा जाए मुख्यमंत्री भी एक भारत के जो संविधान में प्रधानमंत्री के बाद राज्यों के स्तर पर उन्हीं के बराबर के लोग हैं। मन अपने राज्य में प्रोटोकॉल में मुख्यमंत्री कैबिनेट मंत्री से भी आगे होता है, और वो लोग यहाँ क्यों में खड़े हुए हैं पैसे लेने के लिए। तो ये एक विसंगति है। और प्लानिंग कमीशन को एक तो एक पुरानी प्रक्रिया प्लान बनाने का, और दूसरा ये जो पैसे देने का आदत, इससे तो तीसरा उन्हें प्रमुख काम करना था कि देश को आगे कैसे बढ़ाएं, इसके बारे में सोचें, देश की कैपेसिटी को बढ़ाएं, तंत्र को कैसे मजबूत करें, इसके बारे में समय नहीं था, क्योंकि आपको जब पैसे का काम आ गया तो आप उसी पे लगे रहोगे, साल भर यही चलता था वहां पर प्रक्रिया। तो ये जब हमारी सरकार बनी दो हज़ार चौदह में, तो ये मोदी जी के पहले चंद महीनों के निर्णयों में ये किया था, क्योंकि एक मुख्यमंत्री के नाते उन्होंने ये महसूस किया, मैं हर साल यहाँ पर क्यों लगा के खड़ा हूँ, भाई ये कौन होते हैं मुझे बताने, इनसे अच्छा तो मैं अपने राज्य गुजरात में कर रहा हूँ। तो उन्होंने ये फैसला लिया कि ये प्लानिंग प्रक्रिया को खत्म किया जाए। तो उससे दो तीन चीजें हुई हैं। अब ये मैं नीति आयोग के भूमिका दो मिनट में बता दूं। उन्होंने सबसे पहले नाम बदला, प्लानिंग कमीशन भंग किया, वो तो जरूरी है क्योंकि लोगों के दिमाग में बात आए कि एक नई संस्था है और नई सोच है। उन्होंने पहले ये फाइनेंसिंग का काम जो है उसको बंद कर दिया, तो आज वो सारा काम वित्त मंत्रालय को चला गया है और सारा या तो आप रेवेन्यू खर्चा हो या कैपिटल खर्चा हो, वित्त मंत्रालय में फैसला होता है। उसका असर आप देख रहे हैं, देश दौड़ रहा है। अब साल में इस साल रेलवेज को दो लाख, पिछले साल दो लाख चालीस हजार करोड़, रोड्स को दो लाख, दोनों विभागों को मिला के पाँच लाख करोड़, इस साल दोनों विभागों को मिला के साढ़े पाँच लाख करोड़। उनको आज़ादी मिल गई, अलग अलग तरीके से अपना कैपिटल खत्म हो गया, डिपेंडेंट ही नहीं है।
इंडिपेंडेंट काम करने का
मैं मुझे कैसे काम करना है आप बताओगे और आपकी बात नहीं मानूंगा तो आपको नहीं मिलेगा। तो इतनी सेंट्रलाइज्ड हो गई थी, तो एक लचीलीपन लिया इस सिस्टम में, ये बहुत महत्वपूर्ण। और लास्ट, फिर नीति क्या करेगा? अगर ये पैसे का काम निकाल दिया और आपने ये निकाल दिया तो रोज का दरबार जो लगता था वो खत्म हो गया। एक तरह देख तो लोग बहुत निरुत्साही हो गए इसके अंदर। बट नीति का एक बहुत बड़ा भूमिका ये है कि देश के भविष्य के, अब नॉर्मली दो मिनट लूंगा कि बहुत महत्वपूर्ण है, विभागों को अपना रोजमर्रा काम में ही सारा व्यक्त समय निकल जाता है। उनको सुबह से शाम तक कहीं आग लगी हुई है, कहीं कुछ करना है, पैसे रिलीज करना है,
इम्प्लीमेंटेशन में ज़्यादा समय।
मैंने हाँ। और दूसरा, वित्त विभाग को एक या दो साल से आगे सोचने का टाइम नहीं होता। अब आप बजट खोलिए, इस साल का प्रोजेक्शन पिछले साल का, बस एक ही साल का होता है आगे। कौन है देश में जो पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, पच्चीस साल आगे सोच सकता है? एक NITI Aayog. So perspective planning, visioning, scenario planning, ये काम नीति आयोग का है। ये नंबर वन। नंबर टू, एक एक बड़ा मुद्दा है, इतिहास के सारे प्रॉब्लम्स हम लगभग समाप्त कर चुके हैं, तो भविष्य के क्या प्रॉब्लम्स है, इसको कौन आइडेंटिफाई करेगा, उसको समाधान के लिए हमें क्या तंत्र होना चाहिए, हमारे पास क्या कैपेबिलिटीज होनी चाहिए, ये कौन आइडेंटिफाई करके सिस्टम में ले आएगा, ये काम नीति का है और हम लोग उसी पे हैं।
बहुत अच्छा, आपने ये जो बात कही वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि एज अ हम जब इम्प्लीमेंटेशन काम करते हैं तो फील्ड के चैलेंजेस में हम इतने इन्वॉल्व हो जाते हैं कि फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से उसके क्या सॉल्यूशंस होंगे वो कभी हम देख नहीं पाते हैं। आपने क्योंकि एक लंबा समय एज अ इम्प्लीमेंटर भी आप जब भारतीय प्रशासनिक सेवा में थे तो आपने बहुत सारी सेवा स्कीम्स प्रोजेक्ट्स को इम्प्लीमेंट करने में एक लंबा समय आपका गया और अब आप as a policy maker NITI Aayog को हेड कर रहे हैं। और जैसे कि वर्तमान में मोदी सरकार का जो सबसे बड़ा फोकस है वो है मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस पे। तो ये जो मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस है इसको लेके नीति आयोग की क्या भूमिका है और सरकार के जो स्कीम्स हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, उनको आगे ले जाने में किस तरह का रोल प्ले कर रहे हैं?
हाँ देखिए जी, स्कीम्स और प्रोजेक्ट्स मैं सारे उत्तर देता हूँ। नीति आयोग कोई भी, प्रधानमंत्री जी का एक और वाक्य है जो बार बार बोलते हैं, होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच। ये पॉलिटिकल पार्टी को इसे लागू करना आसान होता है क्योंकि एक ही पार्टी होती है। सरकार जो है ना विभागों में विभाजित है, तो ये विभाजित विभागों को साथ में लाना होल ऑफ गवर्नमेंट बहुत ही मुश्किल काम है। ए दूसरा, कोई भी योजना अगर आपको लागू करना हो ना, एक विभाग से अकेला काम नहीं होता है। मैं उदाहरण दूंगा, अभी प्रधानमंत्री ने विश्वकर्मा योजना लागू किया, और विश्वकर्मा योजना में एमएसएमई विभाग लगा है, आइडेंटिफाई करना है वगैरह, उनकी स्किलिंग का काम स्किल डिपार्टमेंट करेगा, उनको लोन मिलना है तो लोन बैंक वाला देगा। माने छः सात विभाग साथ मिल के इंप्लीमेंट करेंगे तभी वो योजना दौड़ेगी। अब इस प्रोग्राम को डिजाइन करना, इन सबको साथ बिठा के एक मत पे लाना, ये जैसे नीति का काम है। सो पीएम विश्वकर्मा योजना हो, पीएम जनमन जो अभी ट्राइबल्स के लिए, प्रिमिटिव ट्राइबल्स, पटली वर्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए किया है प्रधानमंत्री जी ने, वो बीस पच्चीस हज़ार करोड़, वो एक विभाग का नहीं है, सात आठ विभागों का है, पेयजल का, सड़क का, बिजली का, हेल्थ का, ये सबको इकट्ठा करके वो हम लोगों को बैठ के आठ विभागों को मिला के सब लाइन में आओ, क्योंकि सबको थोड़ा थोड़ा कुछ बदलना पड़ता है एक नया योजना शुरू करने के लिए। सो ये इंटीग्रेटिव काम के लिए ये नीति आयोग की ताकत है। दूसरी, आप जब बता रहे हैं गवर्नेंस कैसे सुधारे, ये हमारा सतत प्रयास रहता है कि जो जैसे कोई नई स्कीम आती है, नई स्कीम जाती है अप्रूवल के लिए वित्त विभाग को, उसको बोलते हैं EFC, expenditure finance committee. EFC का ठप्पा जब तक नहीं लगेगा वो कैबिनेट में नहीं जाएगा, और ईएफसी का ठप्पा लग गया तो कैबिनेट को मालूम है कि इसका अच्छा एनालिसिस हो चुका है। ईएफसी में वित्त विभाग उसको एक वित्तीय दृष्टिकोण से देखता है, मैं इतने पैसे डाल रहा हूँ, इसका लाभ है, नुकसान है वगैरह वगैरह। लेकिन इसकी जो डिज़ाइन है क्रियान्वयन की, वो सही है या नहीं है, जितने लोग लगने चाहिए लग रहे हैं, नहीं लग रहे हैं, फील्ड इंप्लीमेंटेशन स्ट्रक्चर क्या है, ये कौन देखेगा? वो नीति आयोग देखता है। तो हमारे पास एक डिवीजन है, project appraisal and management division. उसका काम है कि ईएफसी में जो भी स्कीम जाता है, भाई इसका तंत्र सही है या नहीं है, जरूरी लोग इसमें है या नहीं है, और और पक्का कल नीति आयोग भंग भी करना पड़े ना, ये पीएमडी को जिंदा करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा, क्योंकि इसके बगैर कोई स्कीम चालू नहीं हो सकती। जैसे एक मैनेजमेंट कंपनी में किसी को आइडिया आता है, आप इनोवेटर हो, आपने सोचा एक नया कलम डिजाइन करता हूँ, बढ़िया हो गया, आपने इन्वेंट तो कर दिया, आप लैब में कर लिए, इसको फैक्ट्री में मैन्युफैक्चर करके दुकान तक लाने में कुछ और सिस्टम लगता है, प्रोसेस, वो प्रोसेस देखना नीति का काम है। तो मेरा जो प्रोजेक्ट अप्रेजल और मैनेजमेंट डिवीजन है, it is माने लगभग वीटो है उनका।
तो एक तरह से हम कहें कि चेक एंड बैलेंसेस जो हैं, मॉनिटरिंग है, उसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन है, वो हम नीति के माध्यम से इम्प्लीमेंट करते हैं। एक बहुत ही आ, सुना सा एक आ, नाम कहेंगे है कि लैब टू लैंड हम सब जानते हैं और उसको लेके काफ़ी चर्चाएं भी होती हैं, बहुत सारे ऐसे प्रयोग इनोवेशंस होते हैं जो नीचे तक जाते हैं, लेकिन ऐसा ही एक कॉन्सेप्ट जिसको स्पेशली माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसको बहुत प्रमोट किया है और रिसेंटली हम लोगों ने जी ट्वेंटी में भी देखा, लैंड टू लैब भी अभी कॉन्सेप्ट काफ़ी फेमस है और उसको लेके बहुत सारे काम हो रहे हैं, क्योंकि भारत में जो इंडिजिनियस प्रैक्टिसेस हैं, इनोवेशंस हैं, ट्रेडिशनल नॉलेज है, उसका कंपाइलेशन, डॉक्यूमेंटेशन, अभी हमारे बीच में जैसे इको गोवर्धन विलेज से हैं, इनके काफ़ी कई सारी प्रैक्टिसेस ऐसे भारत में नंबर ऑफ बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हैं जिनको हम ला के एक स्ट्रक्चर दे सकते हैं। तो क्या नीति आयोग भी पॉलिसी फ्रेमवर्क में इस तरह के लैंड टू लैब कॉन्सेप्ट को भी प्रमोट कर रहा है?
आ, ये ये शब्द शायद प्रयोग ना हो, लेकिन ये हमारा एक विंग है, ये माननीय प्रधानमंत्री जी ने शुरू की थी, अटल इनोवेशन मिशन। ना अटल इनोवेशन मिशन, इनोवेशन माने ये शब्द का जो अर्थ है ये आप कई तरह से ले सकते हैं। लोग सोचते हैं इनोवेशन हाईटेक चीज़ है, इनोवेशन हाईटेक हो सकता है, मीडियम टेक हो सकता है, लो टेक हो सकता है, पारंपरिक हो सकता है, सांस्कृतिक हो सकता है, सब कुछ इनोवेशन में आ जाता है। और इनोवेशन ये नहीं है कि हमने नई चीज़ की सृष्टि की, जो ऑलरेडी है उसको पहचानना भी एक तरह से इनोवेशन है। ये भी you know सत्य सत्य है हमेशा। जैसे जो हमारे ऋषि मुनि क्या बोले, सत्य को हमने केवल ग्रहण किया है, हमने सत्य को इन्वेंट नहीं किया, you know. तो ये ये एक फर्क है। सो जो इनोवेशन, अटल इनोवेशन मिशन जो कर रहा है, ये दो चीज़ें। एक, स्कूलों में दस हज़ार स्कूलों में अटल टिंकरिंग लैब्स उन्होंने शुरू की। या अटल टिंकरिंग लैब्स में बेसिक क्या है, आठवीं नौवीं दसवीं के बच्चे में एक साइंटिफिक टेम्पर लाने का कि भाई हम भी कुछ कर सकते हैं। मैं मैं उदाहरण देता हूँ, जब नए नए, जब पुराने ज़माने में नाइनटीन एटीज़ में सबसे पहले कंप्यूटर्स सरकारी दफ्तरों में आए थे, उसका नया अच्छा सा प्लास्टिक का कवर लगा के लोग बैठते थे और हफ्ते में एक बार देख के उसको साफ करते थे भाई, क्योंकि छूने में डर लगता था, कभी कभी किसी ने छुआ नहीं बचपन में। लेकिन आज के बच्चे देखेंगे बचपन से मोबाइल फ़ोन से खेल रहे हैं, उनको कंप्यूटर से डर नहीं वगैरह।
इंडिया सबसे ज़्यादा मोबाइल यूज।
मोबाइल यूज़ में और डेटा में सबसे सस्ता भी और मैक्सिमम भी है। तो ये जो अटल टिंकरिंग लैब्स ग्रास रूट्स पे इनोवेशन शुरू करने का है, बट ये तो पहला कदम है। दूसरा, हम लोग इंक्यूबेशन सेंटर्स को फाइनेंस कर रहे हैं, बट इसमें भी दो प्रकार, जो आपकी लैब, लैंड टू लैब की बात करता हूँ। एक कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ और टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूशंस में इंक्यूबेशन सेंटर्स लगा रहे हैं कि वहाँ के जो छात्र हैं उनके जो आइडियाज़ हैं उनको थोड़ा इंक्यूबेट करें। हम लोग मदद करते हैं कि ठीक है इनको मतलब दुकान तक कैसे ले जाएं, फैक्ट्री तक कैसे ले जाएं। लेकिन एक नया उसमें इनोवेशन दो प्रकार के कर रहे हैं। एक है कम्युनिटी इंक्यूबेशन सेंटर्स, माने not colleges but communities, NGOs के साथ मिलकर।
तो लोकल लेवल पे हैंड होल्डिंग सपोर्ट है,
एक कहीं हम लोगों ने वाराणसी और गाजीपुर के बीच में एक संस्था के साथ। तो इसमें क्या है, हम चाहते हैं कि ग्रामीण लोग, रूरल लोग, जो जहाँ पर वहाँ पर पारंपरिक जो नॉलेज है उसके माध्यम से भी आइडिया आता है, उसको इंक्यूबेट करके कमर्शियलाइज करने का, जो आपका जो लैंड टू लैब, एक तो कम्युनिटी वाला है। दूसरा, ये जो सारी बातें इनोवेशन इनोवेशन की चल रही है ना, ये सब अंग्रेजी में हो रहा है, ये वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में नहीं है। तो इस वर्ष हम शुरू कर रहे हैं innovation in local languages.
local language
तो इंक्यूबेशन सेंटर भी हमारी भाषा, क्या क्या दस परसेंट लोग, पंद्रह परसेंट अंग्रेजी बोलते होंगे देश में, पचासी परसेंट बोलते नहीं हैं, तो वो, वो, वो इससे वंचित रह जाएंगे, इस प्रवाह में जोड़ेंगे नहीं। तो उनके लैंग्वेज में हो। खैर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद मुझे विश्वास है कि ये भाषा का जो, क्योंकि आज ये कम हो जाएगा।
बैरियर है, कम हुआ है
मैं यहाँ पर अंग्रेजी में बोलूँगा और आपको हिंदी में सुनाई देगा, और आप हिंदी में बोलेंगे मुझे तेलुगु में सुनाई देगा, ये आ गया है सिस्टम। तो
उसमें, लेकिन थोड़े कॉम्प्लिकेशंस है, उसको लेके एक अलग डिबेट है, हम उसमें नहीं जाएंगे।
वो अलग डिबेट है, अभी बात नहीं करते, बट ये, ये फैक्ट है, जो भाषाई के जो भेद है ये ख़त्म होने के रास्ता में, बट ये इंक्यूबेशन को ग्रामीण तक ले जाने का ये हमारा प्रोग्राम है। ये हमारे पास हम एन जी ओज़ को बता बराबर ढूंढ रहे हैं कहाँ कहाँ ये खोले।
तो इसमें मैं सिर्फ एक ऑडियंस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात समझना चाहेंगे कि क्या जो ज़मीन पर जो प्रयोग हो रहे हैं, जिसको भारत में जुगाड़ नाम भी ऐसा कहा जाता है, ऐसे बहुत सारे प्रयोग हैं और जो ट्रेडिशनल प्रयोग भी हैं, कुछ एंसेंट से जुड़े हुए लिंक्स भी हैं, ऐसे सब प्रयोगों को क्या नीति आयोग कोई प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है?
अटल ही हमारा प्लेटफॉर्म है और वहाँ पर इन चीज़ों को कोलेट किया जाता है। हर स्टेट लेवल पे मीटिंग्स की जाती हैं, इनका प्रचार प्रसार किया जाता है। और हमारा क्या है, हमारी जो फुटप्रिंट है केवल दिल्ली है, तो हम एक्चुअली विभागों के माध्यम से काम करेंगे। सो अब अटल टिंकरिंग लैब दस हज़ार स्कूलों में चल गया, हमारे आशा है कि छः लाख स्कूलों में होना चाहिए। वो हम कहते हैं कि अब स्कूल शिक्षा विभाग इसको आगे बढ़ाए। ये कम्युनिटी इंक्यूबेशन सेंटर्स चल पड़े और अच्छे रिजल्ट्स आने लग गए, हम फिर चाहेंगे कि राज्य और अन्य विभाग अपनी ओर से शुरू कराएं। हमारा आइडिया है कि हम भी एक इनोवेटर हैं, कॉन्सेप्ट को
लेकिन हमने इसके लिए क्या कोई टारगेट सेट किया है वहाँ पे, या या उनको डिपार्टमेंट्स को इसके लिए हम कुछ प्रमोट करते हैं कि इस तरह के लोकल रिसर्चेस को जो फाइंडिंग्स हैं उनको हम यहाँ तक पहुँचाने में कुछ रोल प्ले कर सके?
नहीं, इस साल के बजट में उसका प्रावधान है और विश्वास है कि ये चौबीस है, चौबीस पच्चीस के अंत तक आपको रिजल्ट्स दिखने लगेंगे और चारों तरफ मिलेंगे।
दिखने लगे। एक थोड़ा अलग हट के मैं सवाल पूछना चाहूँगा, शायद ये लोग आपको बहुत सारी जगह पे सुने होंगे, देखे होंगे, आज भी इन्होंने नीति आयोग का और इसके से जुड़े सवाल सुन रहे हैं। सबके मन में एक सवाल होता है कि पॉलिसी बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना बहुत ही मुश्किल काम है। तो as a bureaucrat and as a policy maker आपको क्या-क्या चैलेंजेस या चुनौतियां फेस करनी पड़ती हैं पॉलिसीज को जमीन पर ले जाने में?
देखिए जी, you are right, policy वैसे बनाना आसान नहीं है, ये भी मैं बता दूं, क्योंकि सब्जेक्ट का नॉलेज मालूम होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए, इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो उसके प्लस माइनस क्या है, अन्य तरीके क्या हो सकते हैं इसको करने के, ये सारी जानकारी होनी चाहिए आपके पास। लेकिन आपने जो इम्प्लीमेंटेशन की बात कही, ये सबसे मुश्किल चीज़ है कई कारणों से। ए, कैपेबिलिटीज, I mean जो क्षमता चाहिए लोगों में किसी चीज़ को क्रियान्वित करने के लिए, उसके लिए पूरा तंत्र में कैपेबिलिटीज होने चाहिए। और कुछ जगहों पे आपको मिलेंगे, कुछ जगहों पे नहीं मिलेंगे। और अगर नहीं मिला, लीडर का काम होता है कि सबके कैपेबिलिटीज को ऊपर उठाएं, और उसके लिए आपको लोगों को प्रशिक्षित करना पड़ेगा, डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ेगा। वो, वो नया दौर में कहना था साथी हाथ बढ़ाना टाइप, आप जो चल नहीं पा रहा है उसको भी पकड़ के आगे खींचना चाहिए। कुछ समय में वो भी चलने लग जाएगा। डांट फटकार से काम नहीं होता है, because उससे डर पूरा।
सिस्टम क्रिएट करना पड़ेगा।
ए टू, सब कुछ लीडरशिप के ऊपर डिपेंड करता है। फॉर मी गवर्नमेंट में खास करके पॉलिसी मेकर्स में अगर उसको क्रियान्वित करना हो तो आपको हर स्तर पर लीडर्स की ज़रूरत है। और लीडरशिप को जितना नीचे आप भेजते जाएंगे, माने लोगों में लीडरशिप डेवलप करते जाएंगे नीचे स्तरों पर, उतना आपका इम्प्लीमेंटेशन सुधरेगा। मैं एक उदाहरण दूंगा, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम सफल है क्योंकि लीडरशिप डीएम को दिया है, उनको डायरेक्टली बात करते हैं, उसमें ऊर्जा आता है। आप एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम बीडीओ को दिया है, अब पहले कौन सोचता है बीडीओ महीने में मीटिंग के लिए आता है और कुछ नहीं, बट एक बार आप आदमी में विश्वास करो, उसको टैलेंट दो, उसको सपोर्ट दो और उसको थोड़ा प्रशिक्षण दो, शायद उसको आता नहीं हो, वो अपने आप डिलीवर करने लगता है।
ये बात सही है कि अगर हम नीचे पे ज़मीन में जो फील्ड फंक्शनरीज हैं अगर उनको एम्पावर करते हैं तो बहुत सारे प्रोग्राम्स को डायरेक्ट नीचे ले जाने में बहुत मदद मिलती है। हम अमृत काल में हैं, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं और हम सब इसको महसूस भी करते हैं। अमृत काल में नीति आयोग के प्रमुख कार्यक्रम क्या हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी का जो 2047 का विकसित भारत का जो एक लक्ष्य है उसमें नीति आयोग की क्या मुख्य भूमिका है और किस तरह से वो कंट्रीब्यूट कर रहा है?
आ, दो चीज़ें, जो चीज़ें विभाग खुद करती हैं हम उसमें डायरेक्ट घुसते नहीं हैं। कहीं कोई नया दवाई इन्वेंट करना हो वो मेडिकल डिपार्टमेंट है वो करेगा, लेकिन जो अंतर्विभागीय चीज़ें हैं, जो तीन चार विभागों के बीच के समन्वय की ज़रूरत है, वो हम समझते हैं कि हमारा रोल बहुत बड़ा है उसमें। उसमें हम तीन चार चीज़ों पे काम कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, माननीय वित्त मंत्री ने भी एक जगह विकसित वो क्या वाइब्रेंट गुजरात में मैंने सुना, देश का जीडीपी दो हज़ार सैंतालीस में थर्टी ट्रिलियन डॉलर्स होगा। यह आंकड़ा हम लोगों ने मॉडलिंग करके निकाली, लेकिन ये थर्टी ट्रिलियन डॉलर्स कहाँ से आएंगे? बहुत कुछ शहरों से आएगा। हम लोग शहरों में केवल अर्बन प्लानिंग करते हैं, हम लोग शहरों में इकोनॉमिक प्लानिंग नहीं करते। बॉम्बे की इकोनॉमी क्या है इसको आगे कैसे ले जाए, बेंगलोर की इकोनॉमी है कैसे आगे ले जाए, कलकत्ते की इकोनॉमी कैसे आगे ले जाए। तो हम इकोनॉमिक प्लानिंग सिटीज़ की कर रहे हैं। चार शहरों का हो चुका है, धीरे धीरे बीस पच्चीस शहरों का करेंगे। मुंबई, सूरत, वाराणसी, वाइजैग का कर चुके हैं और शून्य बाहर करेंगे इसको। हमने बॉम्बे। दूसरा एग्रीकल्चर,
थोड़ा सर इसको और अगर एलोबरेट करके बता सकेंगे क्या, ये जो प्लानिंग है जो मेट्रो सिटीज़ की आप कर रहे हैं, ये इंटीग्रेटेड अप्रोच में जो हम प्लान करते हैं उसमें सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट की बात करते हैं या होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं?
हाँ ये ये मैंने इसीलिए शब्द इंफ्रास्ट्रक्चर का, हम यही गलती करते हैं कई बार, हम या तो मास्टर प्लानिंग कर देते हैं, माने शहरों का जोनिंग का करके, या इंफ्रास्ट्रक्चर रोड बना दो, रेल बना दो, एयरपोर्ट बना दो। हम ये नहीं देखते कि वहाँ पर एक्चुअली शहर बने क्यों। शहर इकोनॉमिक एंटिटीज हैं, शहर कोई वैसे ही नहीं बन गए, उसकी इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती तो दुनिया में शहर बनते ही नहीं। आपको रेगिस्तान के बीच में शहर मिलते नहीं हैं। तो शहर कुछ नहीं है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के सेंटर हैं। आप बॉम्बे में जाइए, धारावी हो, किसी जगह में सलम जाइए, दिल्ली के पश्चिम ईस्ट दिल्ली, वो ह्यूज इकोनॉमिक सेंटर्स हैं। लोग ये समझते नहीं हैं, वो सोचते हैं दिखने में गंदा लग रहा है, बात वो नहीं है, लोग जी रहे हैं, प्रोडक्टिव हैं वहाँ पर वगैरह। सो, शहरों में जब तक आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे ना, आप शहर का प्लानिंग कर नहीं पाएंगे।
हमने सही तरीके से शहरों का जो इकोनॉमी हब है उसको आइडेंटिफाई ही नहीं किया है।
हाँ, तो ये जो मैं, मैं जब हम प्लानिंग की बात कर रहे हैं ना, हम इसके लिए सिटी की विजनिंग बोल रहे हैं। सिटीज़ विजनिंग में हम क्या करते हैं, पहले शहर की सारी क्या अवेलेबल है उसकी एक डायग्नोसिस करते हैं, उसके बाद लोगों से बात करते हैं तुम्हारी एस्पिरेशंस क्या हो। कोई बॉम्बे में बोलेगा मुझे न्यूयॉर्क जैसा बनना है, कोई बोलेगा नहीं मेरे घर के पंद्रह मिनट के आसपास सब कुछ होना चाहिए, स्कूल भी, डॉक्टर भी, दुकान भी वगैरह, अलग अलग लोग। फिर बड़े लोगों से, छोटे लोगों से, सबसे बात करी। उसके बाद सबसे मुश्किल बात आती है स्ट्रेंथ और वीकनेसेस की एनालिसिस। इस शहर में किस चीज़ों की क्षमता है उसकी एनालिसिस, उसके आधार पर पाँच दस ग्रोथ ड्राइवर्स को आइडेंटिफाई करें और उन ग्रोथ ड्राइवर्स को कैसे हम दस गुना बीस गुना बढ़ा सकते हैं। कोई नहीं सोचता। अब जैसे मुंबई है, मैं उदाहरण दे रहा हूँ, लोग सोचते हैं मुंबई में मैन्युफैक्चरिंग मर गया, था, एक ज़माने में टेक्सटाइल सेंटर था, सब चले गए। लेकिन अगर बॉम्बे के एमएमआर रीजन आप लेंगे, आप, आप करीब 60 किलोमीटर के रेडियस में Hi tech manufacturing हो सकता है, जहाँ पर मैंने हाई वॉल्यूम नहीं बट हाईटेक मैन्युफैक्चरिंग बड़े शहरों में दुनिया में होता है।
Surrounding Bombay, Mumbai.
सो हर शहर की खूबियाँ देख के ये ड्राइवर्स को, अब जैसे हम बनारस का प्लान बना रहे हैं, बनारस प्रयाग अगर ये दोनों शहरों को देखेंगे 120 किलोमीटर और आस में आठ, सात आठ जिलों का कम से कम 10 वर्ल्ड क्लास एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, बीएचयू है, इलाहाबाद University है, संस्कृत विद्यापीठ है, ये सब कुछ है वहाँ पर।
Yes.
It can become a huge educational hub. Education लगा तो साथ में इनोवेशन हो जाएगा, साथ में इंडस्ट्री होगा। एंड दूसरा जो एग्रीकल्चरल एरिया है, भारत का सबसे फर्टाइल एरिया है वो। So but there is no processing that. So what I mean is economic planning में आपको पूरे एरिया को लेके साथ चलना, अर्बन रूरल डिवाइड भी नहीं देखना चाहिए, because ये एक दूस-, एक दूसरे पे निर्भर करता है, ये है।
सही है,
तो इस प्रकार की एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन पे काम कर रहे हैं। और लास्टली ये भारत का जो विकसित भारत का रोड मैप, इस पे काम कर रहे हैं। कल माननीय प्रधानमंत्री जी इकोनॉमिक टाइम्स का किसी समिट में बोल रहे थे, तो बोला हम, मेरा रोड मैप तैयार है। ये रोड मैप कौन बना रहा है? मैंने नीति आयोग विभागों के साथ मिलके, हम अकेले नहीं करते। हमारा शब्द है we are partners, so states के साथ पार्टनर्स, मिनिस्ट्रीज के साथ पार्टनर्स।
बहुत अच्छी बात कही आपने। आ, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है समझना कि नीति आयोग ना सिर्फ फ्रेम, पॉलिसी फ्रेमवर्क में एक अहम भूमिका निभा रहा है, बल्कि उनके जो इम्प्लीमेंटेशंस हैं, प्रोसेस है, अगर हम किसी प्रोग्राम की सक्सेस देखते हैं तो उसमें एक नीति आयोग की एक महत्वपूर्ण भूमिका है जो पब्लिकली नहीं दिखती है, लेकिन उसका एक अहम रोल है, जैसा, अ, सुब्रमण्यम साहब ने हम सबको बताया। मैं सर, अ, समय को ध्यान में रखते हुए आपके 10 साल के लक्ष्य को, मुख्य लक्ष्य क्या है नीति आयोग के और कौन-कौन से मेजर प्रोग्राम स्कीम्स हम लाने वाले हैं, ऐसा अगर आप बताएंगे तो लोगों की जानकारी भी बढ़ेगी और उसमें आगे मिलकर काम करने का एक, अ, मनोभाव भी होगा।
आ, दो तीन चीज़ें। आज़ादी 1947 से लेकर आज तक हम बेसिक नेसेसिटीज़ को लोगों तक पहुंचाने में ही व्यस्त रहे। सड़क, बिजली, पानी, खाना, रोजमर्रे की चीज़ें, आ, ये इन चीज़ों पर ही सारा शासन तंत्र रहा है और वास्तविक है, बहुत ही गरीब देश था वगैरह। अब जो पिछले 10 सालों में जो गति आया है, ये सैचुरेशन अप्रोच की वजह से अब हम ये सारे प्रॉब्लम्स को लगभग समाप्त करने जा रहे हैं या समाप्त कर चुके हैं। इस साल के अंत तक हर घर में पानी भी पहुंच जाएगा, बिजली सब जगह पहुंच गया है, सब जगह सड़क बन चुके हैं। तो मैं ये कहता हूं problems of the last century are over.
अब हमें challenges of the next century identify करना है। नेक्स्ट सेंचुरी के चैलेंजेस के लिए क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, उसको कैसे लेवरेज करके भारत को दुनिया के अग्रणी देशों में कैसे ले जाए, अग्रणी देशों में, ये हमें सोचना है। इसके लिए, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमारा सबसे बड़ी ताकत हमारी आबादी है। वी आर डेमोग्राफिक डिविडेंड जो अंग्रेजी में बोलते हैं, हमारा जो पॉपुलेशन है ये हमारी सबसे मजबूत शक्ति है। और ये शक्ति को उपयोग में लाके इसमें इन्वेस्ट करके हमें नेक्स्ट लेवल ऑफ डेवलपमेंट में जाना होगा। इसका मतलब क्या है? शासन की ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट लोगों की एजुकेशन, लोगों की स्किलिंग, लोगों की हेल्थ केयर। ये वो किसी का कहना था ना, आप आदमी को एक दिन का खाना दोगे भिक्षा में तो वो एक दिन का भूख मरेगा, उसको पढ़ाई लिखाई दे दो तो वो ज़िंदगी भर के लिए वो निर्भर हो जाएगा। So invest in our people, demography will then give a big pay off. और आज की तारीख में दुनिया का माहौल हमारे पक्ष में है। You know, we are in a very favourable moment in history.
लोग भारत की तरफ देख रहे हैं,
संयोग बोलिए, हमारी ताकत बोलिए, जो भी है, सब कुछ हमारी तरफ केंद्रित है। जियोपॉलिटिक्स हमारे फेवर, जियो इकोनॉमिक्स हमारे फेवर। तो हम इस demographic dividend, science and technology, innovation और छोटा नहीं बड़ी सोच लेके चले कि भाई एक एक कदम नहीं मारेंगे, छलांग मारेंगे लोग के चले। आप निश्चित रहिए कोई भी चैलेंज हमारे लिए मुश्किल नहीं है और कोई भी लक्ष्य इम्पॉसिबल नहीं है।
इम्पॉसिबल नहीं है। बहुत अच्छी बात आपने कही। अब मैं जल्दी से समय को ध्यान में रखते हुए दो छोटे-छोटे सवाल आपसे पूछूंगा। आम आदमी का नीति आयोग में क्या रोल हो सकता है, या पब्लिक पार्टिसिपेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जन सहभागिता के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर ये मैं बात कहूं तो पॉलिसी मेकिंग में क्या जन सहभागिता का भी कोई रोल है क्या?
मैं उदाहरण दे रहा हूं, हम लोग विकसित भारत का रोड मैप बना रहे हैं और प्रधानमंत्री जी ने कहीं किसी जगह पे कहा था कि ये कोई ब्यूरोक्रेट नहीं बनाएगा, ये हमारे देश के प्रजा के आइडियाज़ को लेके बनाएंगे। तो 11 दिसंबर पिछले साल हमने वॉइस ऑफ द यूथ विकसित भारत के लिए सुझाव करके माई गव पे हमने खोला है और लोगों से कहा है कि आप अपने सजेशंस और सुझाव दीजिए।
जी,
और हमने केवल 3 प्रश्न पूछे। उन 2047 में भारत कैसा होना चाहिए, वहां तक पहुंचने के लिए हमें क्या करना चाहिए और आप वहां तक पहुंचने के लिए क्या कर सकते हो। यही 3 प्रश्न थे, 5 अलग-अलग चीज़ों में पूछा।
बहुत अच्छी बात है।
और मैं हर्ष की बात है, दस लाख से ज़्यादा, और हमने केवल कॉलेज स्टूडेंट से ये प्रश्न पूछे, जनरल पब्लिक से नहीं। पोर्टल पे कहा, कॉलेज में सारे वाइस चांसलर्स को बोले आप यहाँ का हो, व्हाट्सएप पे सबको भेजा है और क्यूआर कोड लगाया कि आप लगाओ तो सीधा वेबसाइट पे चले जाओ। अभी मैंने कल का फिगर दस लाख से ज़्यादा लोगों ने डिटेल्ड सुझाव दिया है, मैंने मिस्चीवियस नहीं, डिटेल्ड सुझाव दो दो पेज लिख के लोगों ने दिया है। It shows लोगों का एंथुजियाज्म कि इसमें हम कैसे जुड़े, हमारी सीरियसनेस। अब ये कहेंगे कि दस लाख अब कहीं डब्बे में बांध के साइड में तो नहीं छोड़ दिए, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करके एआई से इसको प्रोसेस करके इसकी निचोड़ बाहर निकाल रहे हैं कि तो हमें मालूम है कि ज़्यादातर लोग यही बोल रहे हैं, ये लोग ये बोल रहे हैं। Regionally
ट्रेंड है वो भी मालूम चल रहा है। मैं अंतिम सवाल कहूँगा कि सुब्रमण्यम साहब एज ए इंडिविजुअल सुशासन कैसे देखते हैं, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से गवर्नेंस क्या है?
governance as a bureaucrat, I mean पैंतीस साल जैसे ज़्यादा हो गया है, thirty eight. Simple, one is integrity. I mean integrity is the hallmark of Sushasan, number one. So I think it is non negotiable, that's very very clear. और उसी से व्यक्ति का हो या तंत्र का हो इज्जत बढ़ता है। पब्लिक में जो इमेज होती है ये है। मैंने टेररिस्ट से देखा है, जे एंड के में देखा है, मेरा नहीं किसी आईजी है, और टेररिस्ट के मैसेजेस में ये आदमी शरीफ है, इसको नहीं छुएंगे। मैंने आपस की मैसेजेस में उनमें भी एक इज्जत होती है शरीफ इंसान के लिए। So this is very important. Number two is commitment, commitment to public service. शासन में अगर कोई व्यक्ति काम कर रहा हो, बड़ा हो या छोटा हो, हम बहुत और चीज़ें को, मैं ये नौकरी छोड़ के कुछ और कर रहा होता शायद कुछ और बनता, आप समझ गए। तो मैंने करोड़ों लोग कमा सकने वाले लोग भी हैं सरकार में, लेकिन हम कर रहे हैं तो वो सब छोड़ के आए हैं। So the only binding thing is public service. So keep public service in mind कि अब हर व्यक्ति के लिए हम काम कर रहे हैं। जो देखना है शासन हमें देख रही है। अंत में एक व्यक्ति जो होता है इतना ही खाता है, हर आदमी का पेट इतना ही होता है जितनी मुट्ठी है। <laughs> This is the size of, और उससे ज़्यादा बाकी तो ये सब दिखावा है।
जितनी जरूरत है उतना ही।
So if you are focused on integrity, commitment and third is competence. हमेशा एक जीवन यात्रा को एक लर्निंग मान के चलिए। जो भी उम्र हो गया हो मेरा, आज भी मुझे लगता है मैं किसी व्यक्ति से बात कर रहा हूँ तो कुछ सीख रहा हूँ, उसको मैं सिखाया। हमारे प्रधानमंत्री जी का भी यही अप्रोच रहता है। इसी से आप सुशासन देश में ला सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं चाहूंगा जोरदार तालियों से आपका स्वागत करें।
आपने, अ, सर बहुत ही कम समय में नीति आयोग को जिस तरह से डिस्क्राइब किया है, इससे एक चीज़ तो स्पष्ट होती है कि नीति आयोग की नीयत जो है वो सुशासन से जुड़ी हुई है और आपकी अंडर योर लीडरशिप नीति आयोग बहुत आगे जा रहा है, अच्छे से काम कर रहा है, लोगों के साथ मिलकर काम कर रहा है। इन सब के लिए हम सब की शुभकामनाएं भी आपके साथ हैं। आप कार्यक्रम में आए, अपना समय दिया, मैं रामभाऊ म्हालगी प्रबोधिनी की तरफ से आपका पुनः आभार प्रकट करता हूँ। Thank you so much.